जी बात कीजिए हकीम साब आपके साथ जुड़े हुए हैं हमने कुछ दिन पहले दावा मंगाई थी एक महीना पहले दोन रंगा और हमारे परिसानी थी इंफेक्शन और गर्भासे में सूझन थी जी तो बल्स एक में रंगा मंगाई थी और डेट और गर्भास में थी और सॉफ और एपक्शन रखा रही हैं मगर एक महीना हो गए इससे फैरी लिफसाइड में दर्ड हो रहा है और अब रात में परिस नीड नहीं आती और सीने की जगे बेशाइनी होती है दद कहा हो रहा है आपके दद हमारे लेप्ट उसमें बाएं साइड में होता है नीचे पेट के साइड में पेट कैसा है पेट कैसा है आपका ऐजया है कि अब रात में हमको पीने में उल्जन होती है खुट डकारे आती है उब खना नहीं हज़म होता अच्छे से और नीद भी नहीं आती है रात में कितना कितना लेते हैं याप यह हम एक चम्मच लेती है डाक्टर शाब कितनी बार दो बार दो बार अच्छा लेट्टीन ठीक होती है गैस पास होती है गैस पास होती है भी नहीं होती है अब मिल पहले में अब किया चेंज आया है ये बता जिए मुझे चेंज ये तो डाक्टर शांचियों पहले भाड़ा तना तना शाद तो ये है ये आप तना ये ये शीज नहीं है ठीक है बुटा और डाक्रशाब रात में हमको नीद नहीं आती है और नीद भी नहीं आती है और रात में बार बार पिशाब भी जाना पड़ता है बार बार थीके उट रेख Augen करो ढगिया है अप पुरानी रोगी है धोड़ा और सहायम रखें ये तदम-धेले पेट में आसानी करती है, वही मैं पूछना चाह रहा था तो ये नुस्का जब तक चलेगा, जब तक आपको बहुत फाइदा होना चाहिए और इसको खतम कर लीजे किसी सूरत और उसमें अगर आपको 50% भी फाइदा हो गया तो समझ लीजे कि एक नुस्का और लगेगा अभी ज़रा सा फाइदा हुआ है, अगर पेट की का जो तनाव खतम हुआ है तो ये अच्छा फाइदा कहलाता है, लेकिन हमें आदत है एकदम से फाइदे की कोई भी ऐलोपेटिक दवा ली, एकदम से पूरा फाइदा हो गया तो हमें इत्मिनान रहता है, ये दवा इसी तरह काम करती है और आप थोड़ा और साहियम बरते हैं, आपको फाइदा मुम्किन है